हुआ फ्रेंज तो फाइनली हम खार्टु शाम से दर्शन करके वहां से निकल चुके हैं और रात के भी 8 बजगे हैं वहां से 80 किलमेटर रहे हैं और एन एच फोर्टी एट पे दिली जैपुर हाईवे के पास हमने एक रूम लिया है और मैं आपको रूम दिखाता हूं कैसा है बाकी का वीव कर्डिशन में सुबह बता हूं मैं अभी हम काफी ठक चुके हैं रूम का एंटरंस कुछ इस तरह है यह सिंगल बैड का हमने रूम लिया है इसमें एक फैन है और लैट जल लिया है बाकी बैड है एक टेवल है डशन ह हूँ किर मैंनेश में इसी काफी ठक चुका है कि का फी ठक चुके हैं है कि में आखेळल हो यह निबने इस टीक ऄगों अधिन हम च्दाण जीस करते हैं तेक वहां भी दिर ठाद मेर्स जाग linked हैं तो अब ही आपने देश्ट करेंगे हैं है वेरी गूड मॉनिंग कैसे आप सब तो रात को मैं होटल में चैक इन किये थे तो रात को मैं आपको तिखानी पाया था तो मैं चलिये दिखाता हूं अब होटल का है अब होटल को इस डेस्टिनेशन देख सकते है नस 48 है दिली जाइपूर हाइवे उसके साथ ही हे होटल है बाबारामदे फैमिली रेस्टाँंट और हर रूम्स यहां ब्रेकफियर लंच और डिनर्न मिलता है यह कुछ इस प्रकार है यह शौब घ्रोसरी की और यह कुछ इस प्रकार रेस्टार्णट होटल होने और वाला है यह बाहर पर आपको खाने के लिए हैं और साइड में कीचेन है इधर रूम से और बेस्मेंट में भी रूम है तो हम नीचे बेस्मेंट की तरह रूम में लिए थे नौन रूम लिया था था हमने रात को अपनी बाइक अंदर खड़ी करती थी यहां पर लॉक है ताला यह लोग लगा कोई प्रवाबल्म नहीं नहीं है। मंदिर में लाइड जली है और कुछ इस प्रकार यह हमारा रूम रूम था यहां पर चलिए मैं दिखाता हूं रूम में कौन है रूम में साइदा भी मनीश है मैं क्योंकि फ्रेस होगा रहा हो चुका हूं वह भी सो रहा है कि यहीं देखिए मैंने समान वागर आपक कर दिया मस मनीश हो रहा है मनीश जल्दी उड़ जा हमें चलना है निकलना है अब यहां से आ रहा है हूं हमें चेक आउट करने के लिए वहां समान वागर लगे जाना पड़ेगा अब फ्रेंस तो हम सब रैडी हो चुके मनीश भी अब पांदस मिनट में रेडी हो जाएगा तो अब हम यहां से दिल्ली के तरफ निकलने वाले हैं अब दिल्ली में हम आप को मिलेंगे रास्ते में जो कुछ ऐसे चीजिया हैं जो मैं एक्स्प्लोर करने वाली होगा मैं आपको दिखा हूंगा और एक बार मैं आपको जैसे निकलते हैं दिखा रहा हूं जी क्या मतलब यू है कितना अच्छा लगता है एक रैसी हम रूम से बाहर निकलते हैं बिल्कल इसके सामने पीछे पाढ़ है मिट्टी के डैड डैड पाढ़ है देख सकते हैं अब लोग और तो यह हमारे रूम के बाहर का भीव है यह हमारा सबसे कोने वाला रूम से निकलते हैं बाहर देखिए कि यह सामने भी पाहड और यह भी पाहड़ और बादल देखिए इस चल रहे हैं इस देखिए माइन ब्लोइंग के तुलन जाएं आफ राएंस तो फैनले हमें यहां से चयक आउट कर चुके आप यहां से निकलने वाले हैं समान वगरा सारा लेकर आ चुके हैं अनिशुरा बैक टांग रहा हैं मैं गाड़ी लेकर आगया है कि जर्शन काफी अच्छी वी चले निकलते दिल्ली के तरफ यह हमारी गाड़ी को हमने वाम अप के लिए स्टार्ट कर दिया है अब यहां से निकलते हैं और चले चलते हैं यह पगलमी एनच है यहां से हम निकल रहे हैं तो राइस्तान में अभी सुबह और यह बहुत ही अच्छा मोसम है सूर्य देव अपनी तीरता के साथ निकल रहे हैं मोसम इतना अच्छा पहाड़ आप देख सकते हैं कि तना अच्छे लग रहे और इन पहाड़ों में जो सुबह सुबह हाँ चलिए बहुत ही थंड़ी हाँ चलिए बहुत ही अच्छा लग रहा है और मान ब्लॉइंग व्यू है तो आप सिनेमाटिक शॉट इंजोई करिये मिलता हूं आप से आप क्जान। प्रेंस फाइनले हम आदे से ज्यादा रास्ता कवर कर चुपे हैं और एक बहुत ही अच्छा व्यू आया है जो मैं आपको दिखा रहा हूं तो देखिए कितने अच्छे पहाड़ दिख रहे हैं कितने सुन्दर पिरामेट्स टाइप के पहाड़ बने हुए तो आप इन पहाड़ों को इंजोई कर रहे हैं और मिलता हूं मैं आपको दिल्ली में अपने घर पे तो कुछ इंफॉमेशन भी देनी है तो मिलते हैं थोड़ी दिखिए अच्छा हो रहा है और मैं आपको कुछ डिटील सेर करना चाहूंगा आप सभी के साथ सेर करना चाहूंगा मैं अभी चब बैठा हूं मोशन काफी अच्छा हो रहा है और दो दिन से बाहर थे तो आज चब बैठा हैं तो मैं कुछ डिटील आपके साथ बताओंगा मैंने रैस्ट इसी वागरह कर लिए मनीज ऊतनीचे रैस्ट कर रहा है किर उसका पेपर है तो वह सो रहा है तो चलिए मैं आपके साथ पूब डिटील से सेरक करना था और क्या जर्वह चाहिसे की आप बाते एकने बताने जैसे कि आपने देखा हूगा मेरे ब्लॉग में management बाइक से गया था तो उसका खर्चा मैं बताऊंगा वहां रहने का खर्चा बताऊंगा और बाकी सब डीटेल बताऊंगा तो first of all सबसे पहले जो हमारा खर्चा वो तो हमारा जो बाइक से जाने का दिल्ली टू खर्टु शाम जो खर्चा आया है वो आया है लमसम बाराइस रुपे पैट्रोल का अब आकि हम सर्विस वगएरा पहले करा के गये थे तो अब मैं बता रहा हूं बाराइस रुपे ने र peppers घाले सफांवाश ऊंतल जाते हैं वार्टे शाम नवर्चा लोकिश फर्टा की तो एक शर्कषल जाता है का फिरिसर बाफ के दर एक समतरे पहले हैं तो कव्यक की च mango को ताmember को को एक स्वेटी परपस से भी हो सकता है बागी जो ची रौबलम भी हो सकती है तो आ फ्रे तो हमारा 12 रुपे का पैट्रोल इसमें लगा हमारा दो जने गए थे और डवल बैठे थे बाइक पे इसलिए हम बाइक है नॉर्मल स्पीड से चला रहे थे 50 किलोमेटर पर आउर के स्पीड से तो अप डाउन का हमारा खर्चा पड़ गया 12 रुपे पैट्रोल का तो बहुत ह आपको बताऊंगा जैसे कि आप अगो रहते हैं अगर टूशाम का जितना बड़ा एरिया है वहां पर आप होटल लें धरमशाला लें या कुछ भी लें रहते हैं वहां पर तो वहां के खर्चे बहुत नॉर्मल हैं जैसे आप वहां पर जाते हैं तो double bed or single bed room भी मिलते हैं धरमशाला भी है वहां पर double or single दोनों मिलेंगे rooms और utiliser होटल में अगर आप रुकते हैं तो AC और non AC आपको room बैंगे और धरमशाला में मिलेंगे रुकते हैं आपको फैन ही ओनली प्रोवाइड की जाएगी बट अगर धरमशाला में आप रुकते हैं तो वहां खर्चा कम है मगर साफ सफाई आपको खुद करने पड़ेगी जाड़ वगरा खुद लगाना पड़ेगा बाकी बिश्तर वगरा आपको खुद कैरी करके लाना पड़ेगा जहां से वो देंगे से किड़ा कर होटल में आप जाते हैं तो आपको सब कुछ कराइगा मिलेगा तो बाकि उसको आपको एक्स्टर-चारजग पे करना हुआ यही सब बातें जो मैं आपके साथ बताना चाहता हूं और रह गया थाइट बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे कि आप खाटूब शाम बाबा के दर्वार में दर्शन करने जाते हैं और वहां पे जैसे पार्किंग हो गया चाहे वोटल हो गया, जाए ध्रमशाला हो गया, वहाँ पर आप जू समान पर्ची कटवा के, गरलर आप जहां रख के जाएंगे, वापस आप आएंगे, तो आपका समान वहें मिलेगा, वहाँ चूरी ब existential preconi法 का ऐसा कोई सीट कह पर सेंद यहीं, आपको आपके जगह पे ही मिलेगा यह सबसे मेन पॉइंट मुझे महां की सबसे अच्छी बात लगी वहां चूरी वगार ऐसा कुछ सीन नहीं है जैसे बाकी जगह पे होता है यह चीज मुझे काफी अच्छा लगा वहां का कि मैं आप सब को कहना चाहूंगा अगर आप कुछ प्रॉब्लम जहेल रहे हैं फैमिली में चाहे ऐसे हो एजुकेशन से लेगो करियर को लेगो हूँ आपका मन वीचलित हो रहा हो आपको आपके अंदर नेगेटिव थौट आ रहे हैं तो बाबा खाटू शाम के दरबार में आप दर्शन करने जरूर जाए हारे का सार सकते हैं बहुत नॉर्मल खर्चा है वहां पर आप जाईए दर्शन अच्छे से करके आईए यह नहीं कि वहां पर लाक दो लाक पचास जार आपको चड़ावा चड़ाना है मिठाई पर साथ जो आपकी मन की इच्छा हो तो अगर आपके एक रुपे हो दो रुपे हो चाह की तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज जरूर कीजेगा वीडियो अच्छा सा कमेच जरूर कीजेगा और वीडियो अपने फ्रांड्स और रिलेटिव में जरूर सेयर कीजीएगा अगर अच्छी लगे तो और ऐसी मेरे साथ बने रहे हैं मेरे saad मेरे कीडियो व्यार्व कर करता रहूँगा तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई